तो आज हम बेसिक फिजिक्स में वेव के बारे में जानेंगे टोड़ेस टॉपिक इस वेव क्या होती है वेव एक क्रेक्टराइजड वेवलेंद फ्रिकेंसी और वेलोसिटी होती है एक्जांपल के तोर पर हम ले सकते हैं वाटर लेवल इंद ओशन जो वेरियेशन करता रहता है उसको हम वेव कहते हैं इसमें हमें वेवलेंद का पता होना चाहिए वेवलेंद क्या होती है वेवलेंद एक सक्सेसिव क्रस्ट की जो डिस्टैंस होती है दो क्रस्ट के बीच का उसको हम wavelength कहते हैं, wavelength को हम meters में count करते हैं, इसकी unit meter है, और फिर आता है frequency, frequency है कि wave oscillation per unit of time, कितने time में वो oscillate हो रही हैं, उसको हम frequency कहते हैं, और frequency को cycle per second में count किया जाता है, और one cycle per second, one hertz के equal होता है, फिर आता है wave period, जो एक wave का period होता है, वो उसके one by frequency के equal होता है, अगर कोई period of time है, कि किस time में वो wave आएगी, तो उसको हम one by frequency में count कर सकते हैं, फिर आता है velocity की बात, तो velocity होता है, जो velocity वेव की, वो frequency इंटो में wavelength, वेवलेंथ और frequency का product जो होता है, उसको हम velocity of wave कहते हैं, अब as a radiographer हमें, इसमें क्या जानने की जूर्थ है, कि जो electromagnetic radiation होती है, उसका भी एक तरह से wave nature होता है, वो electric और magnetic field को oscillate करता रहता है, जैसे कि waves में होता है, एक्जमपल के तोर पर आप ले सकते हैं, कि जो visible light है, वो भी एक तरह से electromagnetic radiation होती है, और वो visible light सन से आती है, जैसे example के तोर पर लग सकते हैं, कि जैसे sun से आई, जो visible light है, वो भी एक packets of energy में आते है, उसका nature भी wave nature होता है, यह हमें as a radiographer पता होना चाहिए, दो असल्सक्श करिछकों के दो जा कि जाने कि अच्छेश काल चाहिए, जाने कि यह जा के र所以呢, जाने कि जूँए, गल्यू खर प्यांचेश की पहलां की यूजट। वार हिए, ए